हेलो, नमस्ते, मैं हूँ शिमोना और स्वागत है आपका मिडनाइट स्क्रीम्स के थर्ड एपिसोड में, जिसका नाम है सेवेंथ बर्थडे। तो आइए शुरू करते हैं। आज तरुण का सेवेंथ बर्थडे था। तरुण के डैड मिस्टर पटेल ने उसे ग्रैंड बनाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी थी। दोपहर से ही घर पर गेस्ट का आना जाना शुरू हो गया था और देर रात करीबन नौ बजे शुरू हुई केक कटने की सेरेमनी। जनरली वहाँ लाइट नहीं जाती, लेकिन पता नहीं कैसे उस दिन चली गई। उसके बाद मिस्टर पटेल बालकनी की तरफ गए, पर उन्होंने देखा कि उनके आस पड़ोस में सबके यहाँ पे लाइट है, बस उन्हीं के घर में रोशनी नहीं है। उसके बाद मिस्टर पटेल टॉर्च लेकर सीढ़ियों के रास्ते नीचे पहुँचे मीटर रूम की तरफ, और वहाँ ऐसा लग रहा था जैसे मीटर रूम में कई सालों से ताला लगा हो और कभी खुला ही ना हो। और जब वो उसे खोलकर अंदर गए तो उन्हें कुछ घुटन सी महसूस होने लगी। मीटर रूम की बुरी तरीके से हालत थी, वहाँ धूल जम गई थी। टॉर्च की रोशनी में जब मिस्टर पटेल ने खोजबीन शुरू की तो पता चला कि एमसीबी ट्रिप कर गई। शायद लोड ज़्यादा होने के कारण उसने एमसीबी का स्विच जैसे ही ऊपर करने के लिए अपना हाथ उठाया तो उन्हें ऐसा लगा जैसे उन्हें किसी ने बुलाया हो और ज़ोर ज़ोर से चीखने की आवाज़ आने लगी और उन्हें बहुत डर लगने लगा और अजीब सा लगने लगा। मीटर रूम से निकलते समय उन्होंने पीछे मुड़ के नहीं देखा, वो इतना ज़्यादा डर गए थे। मिस्टर पटेल जैसे ही दरवाजे की तरफ पहुंचे तो उन्होंने देखा कि दरवाज़ा बंद हो गया और फिर वो दरवाजे को ज़ोर ज़ोर से पीटने लगे, जिसे सुनते ही उनकी पत्नी मिसेस पटेल वहाँ पहुंची और उन्होंने दरवाज़ा खोला और मिसेस पटेल के बताने पर उन्हें पता चला कि लाइट गई ही नहीं थी और पार्टी के सभी लोग मिस्टर पटेल का बहुत समय से इंतज़ार कर रहे थे। ये सुनकर तो मिस्टर पटेल और भी ज़्यादा डर गए थे और पार्टी देखते ही देखते ख़त्म हो गई। सब लोग अपने घर वापस चले गए, पर रात को बेचैनी के मारे मिस्टर पटेल को नींद ही नहीं आ रही थी। मिस्टर पटेल छत पे चले गए और उन्होंने वहाँ देखा कि उनके बेटे तरुण भी वहीं थे और तरुण उनसे कहने लगा, अगर मैं पतंग लूटने जाऊं तो आप मुझे पीछे धक्का तो नहीं मार दोगे ना? और ये वाक्य सुनते ही मिस्टर पटेल को अपने सातवें जन्मदिन की याद आ गई और वो तरुण से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगे और कहने लगे कि मेरी गलती की सज़ा मेरे बेटे को मत दो। उस दिन मैंने तुम्हें सीढ़ियों से जानबूझकर धक्का नहीं दिया था और देखो आज इसीलिए मैंने अपने बेटे का भी नाम तरुण ही रखा है।
और इस बात को हुए एक महीना ही हुआ था कि मिस्टर पटेल की एक रोड एक्सीडेंट में मौत हो गई। मानो जैसे तरुण ने अपनी मौत का बदला मिस्टर पटेल से इस तरीके से लिया। तो ये थी मेरी आज की कहानी। होपफुली आपको पसंद आई हो। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए stay home and stay safe. Bye bye.